Hello everyone, welcome to Universe classes. Friends, इस वीडियो में बात करेंगे हम यूजीसी नेट का जो नोटिफिकेशन है आ चुका है। ये दिसंबर 2020 का नोटिफिकेशन है जो कि मई में होगा एग्जाम। तो आइए देखते हैं पूरा डिटेल क्या है, नोटिफिकेशन क्या है, कैसे कैसे आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, क्या रिक्वायरमेंट है और एग्जामिनेशन कब से स्टार्ट होगा। तो वीडियो पूरे अंत तक बने रहिए, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर लिखा है राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी यानी कि NTA, national testing agency, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग इधर लिखा है। और ये लिखा हुआ है university grant commission national testing national eligibility test दिसंबर 2020 साइकिल, दिसंबर 2020 का आइए। और बात करते हैं आगे, तो जैसे आप नोटिफिकेशन देखेंगे उसमें ये सब आप डिटेल्स देखिएगा, इसमें पूरा ये इंडेक्स है क्या क्या कहाँ कहाँ दिया गया है। और यहाँ आते हैं तो इम्पोर्टेंट जो यहाँ पे है डेट के बारे में दिया गया है। तो देखिए जो फॉर्म है, online registration and submission of application form complete in all respect through NTA website, ये दो फरवरी से दो मार्च के बीच में किया जाएगा और और तीन मार्च 2021 तक लास्ट डेट है पेमेंट करने का, ग्यारह पचास पी एम तक। और यहाँ पर दिया फीस डिटेल दिया है, जनरल अनरिजर्व एक हज़ार पाँच सौ और दो हज़ार पचास, ये जनरल के लिए है, ओ बी सी के लिए है और एस सी एस टी के लिए दो सौ पचास रुपये है। और आप यहाँ देख पा रहे हैं ये जो करेक्शन का डेट है पाँच मार्च से नौ मार्च के बीच में आएगा करेक्शन डेट। और आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आप वेबसाइट पे उसको अपडेट किया जाएगा। और डेट्स ऑफ एग्जामिनेशन सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है, जो डेट्स ऑफ एग्जामिनेशन है वो दो मार्च से, मैं उसको जूम कर दे रहा हूँ, ये दो मई से दो तीन चार पाँच छः सात दस ग्यारह बारह चौदह और सत्रह मई को एग्ज़ाम होगा। और आपको मालूम है ये एग्ज़ाम कितने टाइम का होता है, तीन घंटे का होता है। टाइमिंग वगैरह इसमें दिया हुआ, आप पूरा इसको पढ़ लीजिएगा। सबसे जो इम्पोर्टेंट है, जो काफ़ी सारे स्टूडेंट का डाउट आता है कि जो इसकी रिक्वायरमेंट है उस पर बात करते हैं, क्वालिफिकेशन पे बात करते हैं। सबसे ज़्यादा जो डाउट होता है क्वालिफिकेशन को लेकर के होता है। जैसे यहाँ पर दिया है जनरल कैंडिडेट के लिए fifty five percent marks compulsory है और जो एस सी एस टी के होते हैं उनको फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मार्क्स नीचे दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है यू ओ बी सी और N C L S C S T P W D third gender category candidates fifty fifty percent marks are required. और उसके बाद जो है आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जो है नोटिफिकेशन को बिना पढ़े हुए फॉर्म को सबमिट ना करें। यहाँ देख सकते हैं आप जो एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है फाइव इयर्स का, और जे आर एफ के लिए थर्टी वन ईयर्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और जो रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट है उनको छूट दिया जाएगा।
यहाँ पे कैटेगरी दिया गया है। वीडियो को पूरा देखिए, एक लास्ट में एक इंपॉर्टेंट बात बताएंगे जो तैयारी से रिलेटेड होगा। ये पूरा डिटेल दिया है, कैसे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे फॉर्म फिल करेंगे, सब कुछ इसमें दिया गया है। आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं है। आप अगर अपने से फॉर्म भरते हैं अपने मोबाइल से ही या फिर खुद भरते हैं तो आप नोटिफिकेशन को पूरा पढ़ेंगे तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। मैं देखता हूँ जो लिस्टिंग है सब्जेक्ट की कि किस किस सब्जेक्ट में कौन कौन सा होता है। बहुत बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो एम एड कर चुके होते हैं, उनके लिए भी वो भी एलिजिबल हैं, जो कि लिस्ट में दिया गया है। यहाँ पर देखिए दिया, ये पूरा सब्जेक्ट का कोड है, कोड और लिस्ट दिया है उस सब्जेक्ट का। इस साइड सब्जेक्ट है, इस साइड कोड है। और ये सेंटर सिटी है, सेंटर कहाँ कहाँ है वो दिया गया पूरा डिटेल इसमें। और सबसे जो इम्पोर्टेंट है ये यहाँ पे है कि ग्रेजुएशन लेवल पे किस किस सब्जेक्ट को कौन कौन से अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं आप, इधर पूरा लाइन से दिया है। पॉलिटिकल साइंस पूरा जो एमए में या फिर एमएससी आपने किया वो है। और एक और है जो आता है, जो स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं, यहाँ पे मैं दिखा दूँ, list of post graduation courses and their codes. तो यहाँ पे आप देखिए मास्टर ऑफ आयुर्वेदाचार्य है, एल एल एम है, एम आर्च है, एम कॉम है, M master of dance, M dance, M Ed. M Ed वाले स्टूडेंट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं और नेट जे आर एफ के लिए। और बहुत सारे M C A, M F F, M H A, बहुत सारे जो इसमें लिस्टिंग दिया गया है, तो आप इसको पूरा देख सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे लास्ट में बात करते हैं कि तैयारी कैसे करें, किस तरह से आप पहले अटेम्प्ट में ही इसको क्वालिफाई कर जाएं। तो यदि आप फर्स्ट पेपर में, मैं आपको बता दूं, यदि आप फर्स्ट पेपर में 35 प्लस क्वेश्चन यदि आप अटेम्प्ट करते हैं और सही कर जाते हैं तो आपकी जे आर एफ होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। नो डाउट आपका सब्जेक्ट तो स्ट्रांग होगा ही, लेकिन उसके साथ साथ 35 प्लस आप यदि क्वेश्चन सही कर जाते हैं पेपर वन में तो आप आसानी से नेट जे आर एफ, जे आर एफ हो सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप हमारे साथ तैयारी करना चाहते हैं पेपर फर्स्ट की, तो आप इस चैनल के साथ जुड़ जाइए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, जिससे आपको सबसे पहले प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कराया जाएगा, उसके बाद चैप्टर वाइज जितने भी जितने भी यूनिट हैं सबकी तैयारी कराई जाएगी। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।